राजनीति की कभी ये परंपरा नहीं रही है कि जहां गुंडागिर्दी की जाए। भारतीय जनता पार्टी गुंडागर्दी पे उतर आई। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है। आइडियोलॉजिकल फाइट होती है, पर कोई एक पॉलिटिकल पार्टी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की दफ्तर में या किसी के घर में जाके प्रॉपर्टी डैमेज करे, गुंडागिर्दी करे, ये कभी नहीं होता है। पर गुजरात में bjp बौखला गई है, क्योंकि जो उनकी उम्मीदें थी उस मुताबिक रिजल्ट नहीं आया। rahul gandhi जी पार्लियामेंट में जिस तरीके से बोले, हिंदू धर्म की सही बात उन्होंने सही मायने में रखी और bjp को कहा कि bjp वाले तुम हिंदू के नाम पे हिंसा करते हो, इसलिए हिंदू धर्म बदनाम होता है। असली हिंदू धर्म शिव जी का चित्र छाती के साथ लगा के उन्होंने सारे मजहब, सारे धर्मों की व्याख्या भी कर दी। अगर देशवासियों ने उसकी सराहना की है, सोशल media पे rahul gandhi जी की सराहना हुई, तो भाजपा को लगा कि उनकी जो धर्म के नाम पे गलत राजनीति और जो दुकान चल रही है वो बंद हो जाएगी, और इसलिए बौखलाई हुई bjp ने रात के अंधेरे में चार बजे कांग्रेस ऑफिस के दरवाजे को तोड़ के वहां हमारे जो होर्डिंग्स लगे थे, हमारे शीशे थे, वहां होर्डिंग्स पे काली शाही पहुंची, शीशे तोड़े, फर्नीचर तोड़ा, और वही वीडियो वहां पे वेबसाइट पे भी लगा हुआ है। पुलिस को सुओ मोटो एक्शन लेना चाहिए था। तुरंत कंट्रोल को हमारे चौकीदार ने बताया, हमारे लोग वहां जाके रिटर्न में दे के आए, फिर भी एफ I R नहीं लिया। उसके बाद चार बजे एक मैसेज वायरल होने लगा कि भाजपा वालों ने कांग्रेस दफ्तर पे हल्ला बोल का प्रोग्राम दिया है, media को भी कहा आप आइएगा। तुरंत पुलिस को इत्तला किया गया कि देखो भाई ये मैसेज है, आपकी जिम्मेवारी है लॉ एंड ऑर्डर रखने की। पुलिस की ये जिम्मेवारी थी। हमारे नेता जाके पुलिस स्टेशन में उच्च अधिकारियों को मिलके कह के आए, फिर भी कुछ नहीं किया गया। मैं धन्यवाद करता हूं कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेताओं का। rahul gandhi जी कहते हैं ना, बब्बर शेर है। कांग्रेस कार्यकर्ताओं को पता चला, बिना बुलाए अपने आप दफ्तर में आ गए कि कोई हमारे दफ्तर में ज्यादा नुकसान ना करे।
ये पुलिस की जिम्मेवारी थी कि बिना परमिशन, बिना इजाजत हमारे दफ्तर के सामने डेमोन्स्ट्रेशन के लिए भाजपा वाले आ रहे हैं, उनको उठा के ले जाके जेल में डालना चाहिए, पर पुलिस ने तो उसको मदद कर दी। हमारे दफ्तर के सामने आ गए, नारेबाजी, पोस्टर्स लेके लगा, गालियां बोलने लगे और बाद में पत्थर फेंकने लगे। ये कोई राजनीति का तरीका नहीं है। और दुख की बात तो यह है कि पुलिस ने भी वहां उनको पकड़ने मारने की बजाय कांग्रेस के दफ्तर में पुलिस आई। हमारे सीनियर विधायक है, दलित नेता है, उसको मैन हैंडल किया, शैलेश परमार को उठा के ले गए, महिलाओं को भी, दफ्तर में तोड़फोड़ भी की गई। मैं पुलिस को भी कहना चाहता हूं कि आप भाजपा के नौकर नहीं हो, आप जनता की सुरक्षा के लिए जनता से सेवा की सौगंध लेके आए हो, आपको ये काम नहीं करना चाहिए। हमारी दो ऐसी घटनाओं की रिटर्न में दी हुई कंप्लेन की अभी तक एफ I R नहीं बनी, और भाजपा वाले जो हमारी प्रीमाइसिस में हम पर हमला हल्ला बोल कर रहे थे, उनके लोग पत्थर फेंक रहे थे, उन्हीं में से किसी का पत्थर उन्हीं के लोगों को लगा होगा, हमें तो पता नहीं, कह रहे कि उनको पत्थर लग गए हैं करके एफ I R दर्ज होती है। मैं कहता हूं कि इस तरह का काम करने से हमारे कुछ कार्यकर्ताओं को इतना होने के बाद भाजपा को उल्टा चोर कोतवाल को दंडे, भाजपा के लोगों को नहीं, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को जेल में डाला है। मैं कहना चाहता हूं, हम डरने वाले नहीं हैं, rahul gandhi जी के सिपाही है, कांग्रेस के विचारधारा के लोग अंग्रेजों के खिलाफ लाठी गोली के खिलाफ लड़े थे, डरे नहीं थे, तो तुमसे क्या भाजपा वालों हम डरेंगे? हम ना डरे हैं ना डरेंगे, लड़ते रहेंगे। हम इस बात को छोड़ने वाले नहीं हैं। और फिर से अनुरोध करता हूं कि पुलिस अपना धर्म बजाए। अगर गलत एक तरफा काम होगा तो समय तो बदलता रहता है। हमने कभी हमने कभी भी पावर का मिसयूज नहीं किया है, पर कल को ऐसे लोग जो पास्ट में भी modi जी जब मुख्यमंत्री थे पुलिस का दुरुपयोग किया था और फिर उन्हीं पुलिस अफसर को, कुछ उसमें अच्छे भी थे, उनको भी भुगतना पड़ा था। तो ये ना करे, ये मैं कहना चाहता हूं। लड़ेंगे, कांग्रेस वाले डरेंगे नहीं।